हेलो गाइस, आज हम सीता देवी जो एक बहुत फेमस आर्टिस्ट थी इंडिया की, उनकी बायोग्राफी को कवर करेंगे। आज हम Madhubani paintings के या जिनको mithila paintings भी कहा जाता है, अगर हम उनके बारे में सुनते हैं तो उसका सारा जो श्रेय है वो इन्हीं को जाता है। इन्हीं की वजह से जो Madhubani paintings है वो बनाई गई। सबसे पहले इन्होंने ही नेचुरल चीज़ों से पेंटिंग्स बनाना शुरू किया और Madhubani paintings बनाई। इनका जन्म, इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सीता देवी, इनका जन्म 1914 में जितवारपुर में मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में हुआ था इंडिया के, और इनकी जो डेथ है वो नवंबर 20, 2006 को हो गई थी। She was famous for drawing in the Bajarni style. Bajarni style में ड्राइंग करने के लिए सीता देवी जो है वो फेमस थी। She is the first to transfer the traditional art form the walls of home to paper and canvas. वो पहले थे जिन्होंने ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म को पेपर पे और कैनवास पे बनाना शुरू किया। Her work was admired by many noted dignitaries including President Doctor Rajendra Prasad and Prime Minister Lal Bahadur Shastri and Indiragandhi. उनके वर्क को जो है वो एडमायर किया गया बड़े-बड़े लोगों द्वारा, जैसे हमारे जो प्रेसिडेंट थे, प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम के, और जो Indiragandhi जी थी, उन्होंने उनके वर्क को एडमायर किया। ये पिक्चर में भी आप देख सकते हैं सीता देवी के साथ Indiragandhi है और वो अपनी पेंटिंग्स, पेंटिंग जो है उनकी एक उसके पकड़े हुए हैं। She was regarded as mother and Jitwarpur village for a social commitment. इन्होंने बहुत सारे सोशल वर्क किए जिसकी वजह से उनको वहाँ पे एज ए मदर ट्रीट किया जाता था, माना जाता था। It was because of Sita Devi that the village first had a primary school which was later converted into a secondary one. वो सीता देवी ही थी जिनकी वजह से विलेज में पहला प्राइमरी स्कूल बनाया गया और फिर वो कन्वर्ट हो गया सेकेंडरी स्कूल में। इसका मतलब एजुकेशन में भी इनका वहाँ पर काफ़ी योगदान रहा है। She had encouraged about 1000 others in the village to learn the art of Madhubani painting. उन्होंने लोगों को इंक्रेज किया और अराउंड 1000 पीपल को उन्होंने, अ, सिखाया Madhubani painting को कैसे बनाते हैं, उसका आर्ट। अब जो पेंटिंग्स सीता देवी ने बनाई उनके बारे में बात करते हैं। इन्होंने, अ, एलिगेंट और रिचली कलर्ड पेंटिंग बनाई है कृष्ण की, भगवान कृष्ण की, राधा की और अदर जो गॉड और गॉडेस थी उनकी। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो इमेजेस थी वर्ल्ड सेंटर की, World Trade Center, Arlington National Cemetery, facades of nineteen century building in New York City, ये सब भी उन्होंने बनाए हैं। During the course of the impressive artistic career, Sita Devi has exhibited her work in more than 10 countries and finds place in the permanent collections of the Victoria and Albert Museum in London, the Los Angeles County Museum of Art, the Philly Delpia Museum of Art, the Musée du Quai Branly in Paris, the Mithila Museum in Japan and many other international institution. उनका करियर इतना इम्प्रेसिव था, उनका जो आर्टिस्टिक करियर था कि सीता देवी ने अपने वर्क को मोर देन टेन जो कंट्री थी, दस देशों से भी ज़्यादा देशों में उनके वर्क को दिखाया गया और काफ़ी जगह तो उन्हें परमानेंट प्लेस भी मिला उनके कलेक्शंस को, जैसे लंदन के म्यूज़ियम में उनकी पेंटिंग रखी गई, जापान में, लॉस एंजलिस में, पेरिस में और अदर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस में। यहाँ पे उनकी काफ़ी फेमस एक पेंटिंग दिखाई गई है, ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम उनकी जो बहुत काफ़ी फेमस पेंटिंग रही है उसकी बात करें तो one of the highlights of Sita Devi's painting is a monumental painting of Krishna flanked by two attendants by Sita Devi created in 1970। जो 1970 में सीता देवी ने काफ़ी अच्छी पेंटिंग बनाई जो भगवान श्री कृष्ण की पेंटिंग थी। Rather than paper, this painting is created on board, leading it an exquisite finish. Paper की जगह इन्होंने इस पेंटिंग को जो है वो बोर्ड पर बनाया, जो इसको बहुत अच्छा फिनिश मिला इससे। Finally detailed with flowers and a peacock at the Krishna's feet and confidently signed by the artist, this painting is one of the artist's finest mural scale works, rivaling those in international museum collection. इस पेंटिंग में उन्होंने कृष्णा के फीट के नीचे जो है वो एक मोर को दिखाया है और बहुत फाइन, बहुत बारीकी से फ्लावर्स बनाए हैं, डेकोरेशन की है इस पेंटिंग पर। और ये पेंटिंग जो है वो इंटरनेशनल म्यूज़ियम कलेक्शंस में भी अपना एक प्लेस होल्ड करती है। और Madhubani painting की एक खासियत मैं आपको बताऊं, उन्होंने उनकी हर एक पेंटिंग पे आपको डबल बॉर्डर दिखेगा, दो दो लाइंस दिखेगी Madhubani painting में। यहाँ पे भी आप डबल बॉर्डर देखिए देख सकते हैं। तो ये डबल बॉर्डर क्यों बनाया जाता है? देखिए उनका इसके पीछे का रीज़न ये है कि जो ये दो लाइनें बनाई गई है पेंटिंग के बाहर, ये रिप्रेजेंट करती है मेल को और फीमेल को। जिस तरह मेल और फीमेल पूरी ज़िंदगी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स, उतार चढ़ाव आते रहते हैं, उनको देखते हुए भी एक साथ रहते हैं और आगे बढ़ते हैं, सिचुएशंस को फेस करके आगे बढ़ते हैं। इस तरह यही मैसेज देने के लिए इस पेंटिंग्स, इसमें क्या बल्कि सभी mithila paintings में, Madhubani paintings में डुअल लाइन बनाई जाती है। अब बात करें तो जो मिथिला है वो वो बर्थ प्लेस है जो रामायण में सीता देवी थी उनका, जो located on the plains of Bihar.
और ये सीता देवी, इनका भी बर्थ प्लेस मिथिला ही है। This mineral rich area plays into the aesthetic of Mithila painting. ये मिनरल रिच एरिया था और इसने भी mithila paintings में काफ़ी योगदान दिया है, क्योंकि mithila paintings में नेचुरल कलर्स, डाइज का यूज़ किया जाता था। The primary mediums for the tradition have always been natural vegetable dyes and mineral oxide. जो नेचुरल वेजिटेबल थी उनके डाइज का और मिनरल ऑक्साइड का इस पेंटिंग में बनाने के लिए यूज़ किया जाता था। This accessibility of medium also tangentially relate to the original practice of Mithila. Devotional floor paintings and wall murals for festival and auspicious occasion like wedding using simple brushes made of bamboo और raw cotton. जो डिवोशनल फ्लोर पेंटिंग बनाई जाती थी या वॉल्स पर पेंटिंग बनाई जाती थी फेस्टिवल के लिए या कोई, अ, स्पेशल ओकेजन जैसे शादियों के लिए, वेडिंग्स के लिए, उसमें सिंपल ब्रशेस का यूज किया जाता था और वो भी बैम्बू और रो कॉटन से बनाए जाते थे। बिल्कुल एकदम नेचुरल चीज़ों से, अ, ब्रश भी नेचुरल चीज़ों से बनाए जा रहे थे। These paintings created sacred spaces for their domestic rituals. Domestic rituals के लिए भी ये पेंटिंग काफ़ी इम्पोर्टेंट जो है वो रोल प्ले करती है। यहाँ पे कुछ थ्री पेंटिंग्स दिखाई गई है जो कि काफ़ी सुंदर लग रही है देखने में। अब जो Madhubani paintings की बात करें तो मधुबनी आर्ट और mithila painting is a style of Indian painting practised in the mithila region of the Indian subcontinent. Indian subcontinent के mithila region में ही ये पेंटिंग्स बनाई जाती है, मतलब बिहार के अंदर। Madhubani painting received official recognition in 1969 when Sita Devi received the state award by government of Bihar. जो Madhubani painting थी इनको ऑफिशियल रिकॉग्निशन जो है वो 1969 में दिया गया, जब सीता देवी ने भी स्टेट अवार्ड रिसीव किया जो बिहार की गवर्नमेंट ने उन्हें दिया। It is characterized by its eye catching geometrical pattern. ये जो इसके जो ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स थे वो काफ़ी ब्यूटीफुल होते थे और आई कैचिंग होते थे। ये इसके कैरेक्टर फीचर है। There is ritual content for particular occasion such as birth और marriage and festival such as Holi, Surya Shakti, Kali Puja, Upanayana and Durga Puja. उम, जो रिचुअल कंटेंट थे उनमें भी ये पेंटिंग्स बनाई जाती थी बर्थ, मैरिज पे और कोई स्पेशल फेस्टिवल हो जैसे होली, सूर्य शक्ति, काली पूजा, दुर्गा पूजा, ये सब। Madhubani painting has remain confined to a compact geographical area and the skill have been passed on through centuries. जो Madhubani paintings है वो, अ, एक कॉम्पैक्ट ज्योग्राफिकल एरिया तक रही और जो स्किल है इसे बनाने की वो पास होती चली गई, अ, आगे लोग इसको सीखते चले गए और बनाते गए।
अब जो है वो स्टाइल की बात करें इस पेंटिंग के अंदर तो Madhubani art has five distinguish styles, पांच डिस्टिंक्टिव स्टाइल थे मधुबनी आर्ट को बनाने के, जैसे भरनी, कचनी, तांत्रिक, गोडना एंड कोहबार, ये पांच स्टाइल थे इसको बनाने के। In the nineteen sixties Bharni, Kachni and Tantrik style were mainly done by Brahman and Kayastha women who are upper caste women in India and Nepal. Starting में जो कचनी, भरनी, तांत्रिक स्टाइल थे वो, अ, बेसिकली वो ही करते थे जो ब्राह्मण और कयास्थिक वुमेन थी, जो अपर कास्ट लोग थे इंडिया में और नेपाल में। Their themes were mainly religious and they depicted god and goddess painting. उनमें जो बेसिक थीम्स थी वो रिलीजियस ही रहती थी, जिसमें भगवान, अ, देवी देवताओं को बनाया जाता था। People of lower caste including aspect of their daily life and symbol, the story of Raja Shailesh, guard of the village and much more in their painting. और अगर हम बात करें तो लोअर कास्ट वाले लोग, उम, डेली लाइफ के सिंबल ये सब बनाते थे, जिसमें जैसे स्टोरी बनाई राजा शैलेश की, जो गार्ड थे विलेज के उनकी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ लोअर कास्ट, अपर कास्ट, इनका बनाना, पेंटिंग कौन कैसी बनाएगा ये भी डिवाइडेड था। अब बात करें टेक्निक्स ऑफ Madhubani painting, इस पेंटिंग को बनाने में क्या-क्या टेक्निक्स का यूज़ किया जाता था। First one is ochre, lamp black and red are use for reddish brown and black. Reddish जो ब्राउन और ब्लैक उसको दिखाने के लिए ओकरे या लैम्प ब्लैक जो जिसको हम शाही बोलते हैं और रेड ये यूज़ किया जाता था। Henna leaves, marigold, bougainvillea, cow dung, soot and rice powder और lime were ecofriendly from which artist extracted colours. और जो आर्टिस्ट जो थे नेचुरल चीज़ों से कलर को एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट करते थे, जैसे हीना की लीव्स से, मैरीगोल्ड से, और जो गाय का गोबर होता है उससे, या फिर, अ, जो अदरक का पाउडर होता है उससे, या जो, जो राइस होते हैं उनका पेस्ट बनाया जाता था। इससे बहुत अच्छा वाइट कलर मिलता है। These painting depicts people and their association with nature and scenes and dialects from the ancient epics. ये पेंटिंग जो है वो पीपल को और उनका नेचर के साथ क्या, अ, एसोसिएशन है और जो एंशिएंट टाइम है उनकी बारे में चीज़ों को दिखाती थी। Colours use are derive from plants, ये हमने पढ़ाई है कि प्लांट्स से कलर, कलर को डिराइव किया जाता था। It means ये पेंटिंग हमें ecofriendly होने का भी मैसेज देती है। Two dimensional imaginary, two D form में रहती थी painting. This painting is done with a variety of tools including figure, twigs, brushes, nib pens, match sticks using naturaldyes and pigments. ये पेंटिंग जो है वो इसके अंदर काफ़ी वैरायटी ऑफ टूल यूज़ किए जाते हैं, जिस और जैसे फिंगर्स से, ट्विग्स से, ब्रशेस से, निप पेन से, मैच स्टिक से भी ये पेंटिंग्स बनाई जाती है, जिसमें नेचुरल डाई और पिगमेंट का यूज़ किया जाता है।
The paintings were traditionally done on freshly plastered mud walls and floors of huts. ये पेंटिंग स्टार्टिंग में फ्रेशली प्लास्टर्ड मड वॉल्स और हट्स के फ्लोर्स पर बनाई जाती थी। अब हम अगर सीता देवी जो है इनके अवार्ड्स की बात करें तो she was honoured with the state award by the government of Bihar in the 1969 ये मैंने अभी पढ़ा था। उन्होंने, उन्हें 1969 में बिहार गवर्नमेंट ने स्टेट अवार्ड से नवाजा था। In 1975 the national award was bestowed upon her by the president of India. जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे उन्होंने भी 1975 में उन्हें नेशनल अवार्ड दिया था। 1981 में उन्हें पद्मश्री अवार्ड मिला, जो कि इंडिया का high fourth highest civilian award होता है। और उन्हें 1984 में बिहार रत्न से भी सम्मानित किया गया। और 2006 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्हें एक टाइटल दिया जिसको बोला जाता है शिल्प गुरु। उन्हें शिल्प गुरु का गुरु का टाइटल मिला। अब ये यहाँ पे कुछ पेंटिंग्स के साथ हम आप यहीं पे वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thank you for watching. Please like, share and subscribe the channel.